नमस्कार साथियों, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल पर जिसका नाम है joyful learning videos. फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपका दोस्त Yudhveer Tandon, कनिष्ठ अध्यापक, राजकीय प्राथमिक पाठशाला अनोगा, शिक्षा खंड सुंडला, जिला चंबा, हिमाचल प्रदेश, नेशनल मोटिवेटर, नवोदय क्रांति परिवार, भारत। आपको बच्चों को अंग्रेजी पढ़ना कैसे सिखाएं, इस टॉपिक के ऊपर आने वाली स्लाइड्स में बहुत ही इम्पॉर्टेंट और बहुमूल्य जानकारी जो है वो आपसे साझा करने जा रहा हूं। मैं उम्मीद करता हूं कि आपको यह जानकारी पसंद आएगी, आपके लिए ये यूज़फुल होगी। और एक इसके साथ ही एक छोटी सी रिक्वेस्ट, वो ये है कि आप इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें ताकि इस महत्वपूर्ण वीडियो का हर एक अंश, हर एक जो आ, बात है वो आपको समझ में आ सके। इसके साथ ही एक और बात जो कि आप थंबनेल को देखकर समझ गए होंगे कि मात्र 25 मिनट में, 25 से 30 मिनट में और 5 स्टेप्स, सबसे महत्वपूर्ण बात है फ्रेंड्स कि 5 स्टेप्स मैं आपको ऐसे बताऊंगा जिनसे कि हम बच्चों को आ, अंग्रेजी पढ़ना और उसके बाद लिखना जो है वो इजीली सिखा पाएंगे। तो एक बार फिर से रिक्वेस्ट है फ्रेंड्स कि joyful learning videos को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे सब्सक्राइब करें और अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो इसे लाइक और अपने फ्रेंड्स के साथ share करना बिल्कुल भी ना भूलें। देखिए, अंग्रेजी भाषा की अगर हम बात करें तो सबसे पहली जो हमारे सामने आ, आ, सबसे पहली बात जो आती है वो है चार स्किल्स, जिन्हें हम LSRW के रूप में जानते हैं। देखिए, जो एल और एस की जो स्किल्स हैं, यानी लिसनिंग और स्पीकिंग की जो स्किल्स हैं, वो हम डील करते हैं फर्स्ट और सेकंड क्लासेस में मोस्टली। लेकिन थर्ड क्लास से ये मैंडेटरी हो जाता है, इम्पॉर्टेंट हो जाता है कि हम जो तीसरी और चौथी स्किल है लैंग्वेज लर्निंग की, यानी रीडिंग और राइटिंग, उसके ऊपर बच्चे को फोकस करवाना शुरू कर दें। तो इन्हीं दो स्किल्स के ऊपर मैं बात करूंगा फ्रेंड्स। सबसे पहले बात करते हैं अंग्रेजी भाषा में कुल Alphabets कितने हैं। तो देखिए, हम सभी जानते हैं कि अंग्रेजी भाषा में 26 Alphabets हैं। सबसे पहले बच्चों को हमने ये बता दिया है। ये वो ये वो बातें हैं जो बच्चा पहले से जानता है। ये बच्चे का पूर्व पूर्व ज्ञान है, यानी कि प्रीवियस नॉलेज है, जिसको हम टेस्ट कर सकते हैं बच्चे का। देखिए, 26 Alphabets होते हैं, 26 alphabets are there in English language. उनको आप देख सकते हैं, ए से जेड तक मैंने यहाँ पर लिखा भी हुआ है। इसके बाद अगली स्लाइड में आप देखेंगे, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है जो मोस्टली हम बच्चों को फर्स्ट और सेकंड क्लास में क्लियर करवा देते हैं। जिन बच्चों का लेवल बहुत अच्छा होता है उन्हें फर्स्ट में, और और जिनका लेवल थोड़ा सा थोड़ा सा बाकियों के मुकाबले बनस्पत कम रहता है उन्हें फर्स्ट क्लास के एंड में या सेकंड क्लास के बिगिनिंग तक में जो है वो हम ये चीज़ कंसेप्ट क्लियर कर देते हैं कि there are 21 consonants plus 5 vowels in English language. जैसा आप देख सकते हैं ए ई आई ओ यू, ये पांच Vowels हैं और बाकी के जो बच गए हमारे Alphabets हैं 21, वो जो है वो Consonants में आते हैं। ये था फ्रेंड्स अब तक का प्रीवियस नॉलेज। अब मैं आपके सामने स्टेप बाय स्टेप वो पांच स्टेप्स जो है वो यहाँ पर प्रेजेंट करूँगा। वो स्टेप्स जिन स्टेप्स को फॉलो करके आप बच्चे को, अ, थर्ड ऑनवर्ड्स जो है वो English पढ़ना और लिखना सीखने में मदद कर सकते हैं। तो सबसे पहले स्टेप्स की तरफ हम फ्रेंड्स बढ़ते हैं आगे। देखिए पहले स्टेप्स में हम बात करेंगे Consonants की। जी हाँ, सबसे पहला स्टेप्स है Consonants का। आप अपनी स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे हैं Consonants में मैंने एक तरफ, अ, दो टेबल यहाँ पर बनाए हैं और दो उन उस इस इन टेबल्स के मैंने दो हिस्सों में जो है वो डिवाइड किया है। देखिए जो फर्स्ट इसका हिस्सा है उसमें लेटर मैंने लिखा है जो कॉन्सोनेंट है, और साथ में वो कौन सा साउंड प्रोड्यूस करता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग, ये बच्चे को पता है तो मुझे नहीं लगता कि बच्चे को अंग्रेजी पढ़ने में कोई भी दिक्कत आएगी। इसी तरह के पांच इंपॉर्टेंट स्टेप्स जो है वो आने वाली स्लाइड्स में मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा और मेरा ऐसा, अ, मानना है कि ये सारे के सारे जो स्टेप्स हैं ये बच्चों को अगर आप सिखाते हैं तो वो अंग्रेजी पढ़ना और लिखना एक से दो महीने के अंदर शुरू कर देगा। देखिए फ्रेंड्स, इस तरफ मैंने कॉन्सोनेंट, अ, का जो लेटर है वो English में लिखा है, जैसे आप देख सकते हैं बी से ब की साउंड है, सी से दो साउंड्स हैं, देखिए क और स। यहाँ पर बच्चे को थोड़ा सा बताना पड़ेगा कि क की साउंड कब आती है और स की साउंड जो है वो कब आती है। इसके बाद आप डी को देख सकते हैं, एफ को देख सकते हैं, फ, जी से ग, एच से ह। तो इस तरह से आप ए से लेके जेड तक के जो साउंड्स हैं जो कि कॉन्सोनेंट, अ, जो हमारे लेटर्स हैं उनसे प्रोड्यूस होते हैं वो आप बच्चों को बता सकते हैं। इसके बाद अगर हम आगे चलें स्टेप टू में, देखिए ये था स्टेप वन। फ्रेंड्स मैं फिर से एक बार आपको दिखा दूं, ये पहला स्टेप था अंग्रेजी भाषा को तीसरी, चौथी और पांचवी कक्षा के बच्चों को सिखाने का। तो इस स्टेप के बाद, अ, जैसा कि मैंने आपको अभी कहा कि हम जो है वो नेक्स्ट स्टेप के ऊपर आ रहे हैं, वो है सेकंड स्टेप। तो अब सेकंड स्टेप के ऊपर चलते हैं फ्रेंड्स। सेकंड स्टेप में मैंने लिया है Blends को। जी हाँ, अ, Consonants के बाद अगर कोई दूसरी सीढ़ी है, अगर हम यूं मान लें कि अंग्रेजी भाषा को पढ़ने के लिए, पढ़ना सीखने के लिए बच्चों ने पांच सीढ़ियां चढ़नी है। पहली सीढ़ी मैंने आपको बता दी कॉन्सोनेंट की, तो दूसरी सीढ़ी जो है इसमें वो है Blends की। Blends का मतलब है साथियों, जब दो Consonants आपस में मिलते हैं तो एक अलग तरह का साउंड जो है वो प्रोड्यूस होता है, उत्पन्न होता है। That sound is called Blends. आप देख सकते हैं बी एल, ऐसे तो बी और एल से ब ल बल बनना चाहिए, लेकिन क्योंकि ये ब्लेंड हुआ है तो साउंड में माइन्यूट सा जो डिफरेंस है वो ब्ल आपको यहाँ पर मैंने लिख के बताया है। बच्चों को हम ये समझाएं, उनकी ड्रिल करें, Practice करें। एक बार बच्चा ये सीख जाएगा तो उसके बाद बच्चे को कोई भी दिक्कत आगे नहीं आएगी। इसी तरह से बी आर ब्र, सी आर क्र, सी एल क्ल, डी आर ड्र, एफ एल फ्ल, एफ आर फ्र, जी आर ग्र, एस के स्क, एस एन स्न। और ये सारे के सारे जो Blends हैं ये हम बच्चे को सिखा सकते हैं। इन Blends के बाद, ये जो Blends जिनकी मैंने अभी बात की आपके साथ, इन Blends के बाद आ, मैं अगर आगे चलूं तो इसकी आपको बच्चों को Practice करवानी है। देखिए Practice करवाना बहुत इंपॉर्टेंट है। Practice के लिए आप ये चार्ट यूज़ कर सकते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट चार्ट है, बहुत अच्छी कम जो है यहाँ पर कंपाइल किया है वर्ड्स को। आप देख सकते हैं हर एक ब्लेंड से शुरू होने वाले पांच पांच वर्ड्स जो है वो यहाँ पर दिए गए हैं। इनकी बच्चा अगर Practice करता है तो मुझे लगता है कि बच्चे को कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। आप देख सकते हैं बी एल ब्ल। अब बच्चे को हम ये पढ़ना कैसे सिखाएंगे, ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है। देखिए बी एल ब्ल तो बच्चे ने सीख लिया, ओ डब्ल्यू ओ ब्लो, बच्चा अपने आप बोलेगा ब्लो। इसी तरह से आप देख सकते हैं बी आर ब्र, ए वी ई। अब बच्चे को पता है वी से व की आवाज़ आती है, ये हमने कॉन्सोनेंट वाले सेगमेंट में बच्चे को याद करवा दिया है। और साथ ही एक चीज़ हम और बच्चे को बता दें कि अंत में अगर ई आता है किसी भी शब्द के या वर्ड के, वो साइलेंट रहता है या मूक रहता है। तो यहाँ पर ब्रेव अपने आप ही बच्चा बोल देगा ब्रेव। हो सकता है शुरू में बच्चा ब्राव बोले, ब्रे ब्रव बोले, इस तरह की गलतियां बच्चे से हो सकती हैं। इन्हें हम अर्लियर स्टेजेस जो है उसके ऊपर इग्नोर कर सकते हैं, but later on we should rectify these mistakes and we can lead the child to you know a better and fluent English speaker. इसके बाद आप देखिए सी एल क्ल, I M B climb, M B म से एम से म, बी से ब, म ब, तो यहीं पर क्लियर हो गया। इसी तरह से क्लैप, देखिए सी एल क्ल, ए पी ऐप, क्लैप। बच्चे को रटवाने से बेहतर है कि उसको Decoding सिखाई जाए। वो श, वो वर्ड्स को डिकोड करें। डिकोड किस तरह से करें, उसकी फोनिक बेसिस के ऊपर, on the basis of phonics. वो कोई सट्टा ना लगाए, कोई रट्टा ना लगाए, तुक्का ना लगाए, वो उसको जब उसको फोनिक English जो है वो एक फोनिकल लैंग्वेज है, तो जब हम इसकी आवाज़ के आधार मानकर जो है वो इसको सिखाएंगे तो बहुत सरलता से Very easily we can teach students in this way. इसी तरह से आप देख सकते हैं पूरा का पूरा चार्ट है। आगे अगर मैं चलूँ, मुझे लगता है ये चार्ट जो है आप, ये आपने ध्यान से देख लिया होगा, इसे आप समझ चुके होंगे। देखिए यहाँ पर एस पी भी है, स्पेशल, मतलब वही बच्चे को हमने Decoding करके जो है वो बताना है कि English कैसे पढ़नी है। अच्छा जी, अब हम चलते हैं तीसरी सीढ़ी की तरफ। मैंने पहले दो सीढ़ियों का जिक्र आपके साथ कर लिया है। पहली सीढ़ी थी डियर फ्रेंड्स Consonants की, दूसरी सीढ़ी थी Blends की, यानी दो Consonants का मिलके जो साउंड प्रोड्यूस होता है वो। अब थर्ड जो स्टेप है, very important step, very important step is called diagraph. देखिए Diagraph क्या है, Diagraph जो है, अगर मैं आपको इसके बारे में बताऊं तो ये एक, एक तरह से आप ये समझ सकते हैं कि बच्चों को फैसिलिटेट करने का एक तरीका है। आप बच्चे को सी एच, अब बच्चा अगर इसको पहले की तरह पढ़ेगा तो सी को वो क पढ़ेगा, एच को वो ह पढ़ेगा तो कह बन देगा, बना देगा। लेकिन what we are trying to do, हम, हमने बच्चों को फैसिलिटेट करना है। हम बच्चे को ये सेलेक्टेड डायग्राफ्स जो है ये अलग से सिखा सकते हैं कि बेटा जहाँ भी सी और एच आता है तो वो Diagraph बन, Diagraph होते हैं और उनका जो साउंड है वह क ह की बजाय च रहता है। मेरी बात को समझ रहे हैं आप? देखिए सी एच च, पी एच फ, ठीक है। इसी तरह से एस एच श, टी एच थ या द, जी एच घ, डब्ल्यू एच व ह, वह। तो ये है एक सिंपल सा तरीका। ये, ये थी तीसरी सीढ़ी बच्चों को Diagraph, English पढ़ना और लिखना सिखाने की। मैं फिर से कह रहा हूँ, English जो है वो हमारे लिए एक फॉरेन लैंग्वेज है और जब भी हम स्पेशली प्राइमरी क्लासेस की अगर मैं बात करूं तो प्राइमरी क्लासेस में एक टीचर के सामने सबसे बड़ा जो चैलेंज रहता है वो है एक फॉरेन लैंग्वेज को बच्चे को डीकोड करके उसको सिखाना। हिंदी बच्चा because उसकी मदर टंग है बहुत इजीली सीख जाता है, लेकिन English के केस में ऐसा नहीं है। तो हमने उसको फैसिलिटेट करना है, ये फैसिलिटेशन है और कुछ नहीं। बच्चे को हम केवल डायग्राफ्स के माध्यम से हम ये इजीली बता पाएंगे कि इनकी जो साउंड्स है वो इस तरह से निकलती है। अब आप देखिए इसके भी एग्जाम्पल्स आगे दे रखे हुए हैं यहाँ पर स्क्रीन के ऊपर आपकी। एग्जाम्पल्स में देखिए सी एच च, उसका हिंदी साउंड भी आगे दिया है। अब सी एच च अगर बच्चे को पता है तो I N इन लगा के बच्चा चिन अपने आप उसको बना लेगा। इसी तरह से सी एच I ची तो पी एस पस, चिप्स, अपने आप बच्चा जो है वो उसको पढ़ना सीख जाएगा। सी एच च ए I N N, chain, मतलब बच्चा जो है वो धीरे धीरे वो सीखता ही आगे चला जाएगा। इसी प्रकार से एस एच श ठीक है जी, S H I P ship, I P ip. तो ये स्टेप बाय स्टेप मतलब डीकोड करके बच्चों को तोड़ के बताना है कि शब्द वर्ड की जो स्पेलिंग है वो किस तरह से बनती है, लेकिन उसको तोड़ने से पहले बच्चों को उसकी एग्जैक्ट जो प्रोनाउंसिएशन है, एग्जैक्ट जो साउंड है वो पता होना चाहिए। और वो कब पता होगा? जब बच्चे को डायग्राफ्स, Blends और इन सारी चीज़ों के बारे में पता होगा। ये एक और आगे आप देख सकते हैं एग्जाम्पल्स दिए गए हैं। घोस्ट है तो जी एच घ ओ से बन गया ओ, एस टी स्ट, हमने Blends में पढ़ा है, वही सारी चीज़ें आएंगी। घोस्ट, तो बच्चे ने ये सारा का सारा करने की इसमें रहेगी। अब जो नेक्स्ट स्टेप है, फोर्थ स्टेप है फ्रेंड्स, ये सेकंड लास्ट स्टेप है, लेकिन बहुत बहुत टिपिकल है। यही वो स्टेप है मेरे हिसाब से जो बच-, जिसमें बच्चे को थोड़ा समय लग सकता है, जिसको सीखने में बच्चा, अ, बच्चे को ज़्यादा हमारी मदद की ज़रूरत होगी। मदद हमने बच्चे को डायरेक्ट हेल्प करके नहीं करनी है, मदद हमने इनडायरेक्टली अप्रत्यक्ष रूप से बच्चे की हेल्प करनी है, ताकि बच्चे को ये लगे कि वो सारा का सारा काम खुद ही कर रहा है। देखिए पांच Vowels की मैंने बात की थी, हमने पहले स्टेप में कॉन्सोनेंट कर लिए, फिर Blends कर लिए, Diagraph कर लिए। अब ये जो स्टेप है हमारा चौथा स्टेप, फोर्थ स्टेप, ये डील करेगा, इसमें मैं बात करूंगा आपके साथ Vowels के बारे में। देखिए Vowels जो हैं ये थोड़े से टिपिकल इसीलिए हैं क्योंकि एक वोवल के बहुत सारी आवाज़ें, बहुत सारे साउंड्स जो है वो प्रोड्यूस होते हैं। रीज़न बीइंग इसमें केवल पांच ही Vowels हैं और इन पांच Vowels को लगभग लगभग हर मात्रा को जो है वो रिप्रेजेंट करना होता है। And so is the reason, so जो है हम ये देख सकते हैं कि इस तरह की परिस्थिति हमारे सामने आती है। अब वोवल ए की अगर हम बात करें देखिए, तो वोवल ए में हमने जोड़ा टी, तो ए में जोड़ा टी तो बन गया एट। अब एट जब बना तो इसमें बी को एट के पहले अगर हम जोड़ते हैं, सपोज एक एग्जांपल मैं यहाँ पर आपके सामने डिस्कस कर रहा हूं, तो बन जाएगा बी से ब, ए टी से एट, बी ब प्लस एट बन गया हमारे पास बैट। और इसी तरह से C plus at cat, M plus at mat, S plus at sat, rat and fat. ये एग्जाम्पल्स हैं, ये ड्रिल और Practice का मेथड है जो सबसे ज़्यादा कारगर रहता है इस तरह से English सिखाने में, और ये बहुत इंटरेस्टिंग भी है। बच्चों को हम इस एक्टिविटीज़ के द्वारा इसको करवा सकते हैं, हैंड्स ऑन Practice इस, इसकी हम बच्चों से करवा सकते हैं। तो इस तरह से हम आगे बढ़ेंगे। अब इसी तरह से A B, ab, ad, egg, am, an, app, as, x की शुरुआत में, यानी ये एंड में रहेंगे और इनके शुरू में हम क्या लगा सकते हैं, अलग अलग Consonants, और इससे क्या होगा, बच्चों की Practice होगी। एक एग्जाम्पल के तौर पे मैंने यहाँ पर दो लिए हुए हैं। अब एब के साथ हम सी लगा दिए तो कैब, L lab, T tab, S slab, S L slab, C R crab, B L blab. मतलब ये जो है ये एक एग्जाम्पल्स हैं। H A D had, M A D mad, S A D sad, D A D dad. इस तरह के बहुत से एग्जाम्पल्स जो है वो हम क्रिएट कर सकते हैं अपने। जैसे अगर हम ए एक्स की बात करें तो वैक्स, लैक्स, टैक्स, फैक्स। इसी तरह से ए एस की बात करें तो गैस, हैज, सैज, फैस, मैस, नैस और कैप, मैप, टैप एट्सेट्रा। ये था कुछ एक एग्जांपल्स। अब देखिए ये जो इम्पोर्टेंट है इसे मैं चाहूँगा कि हम नोट ही कर लें बीइंग ए टीचर और बच्चों के दिमाग में बिठा दें। जैसे मैथमेटिक्स के फॉर्मूलाज होते हैं, English में हम वोवल्स को इनके जो है वो इसी, इसी तरह से मान के चल सकते हैं। देखिए हम ये मान, ये बच्चों को बता दें कि जो अल्फ़ाबेट ए है या जो वोवल ए है उसकी चार साउंड्स हैं and the four sounds of alphabet A are A. आप देख रहे होंगे first one is a, like in cat, bat, fan and gas. अब यहाँ से ए से जो है ए की आवाज़ आ रही है। देखिए बी और टी तो ब और ट की आवाज़ निकाल रहे हैं, लेकिन इसमें जो मात्रा लगेगी वो ए की ए लगेगी, क्योंकि ए जो है वो यहाँ पर ए की साउंड जो है प्रोड्यूस कर रहा है। और उसी तरह से जो ए है अगली आप देखेंगे सेकंड उसमें तो वो आ की आवाज़, देखिए C A R car, bar and टार। अब अगले में ए की आवाज़ लाइक हे, बे, वे, और उससे अगले में ओ की आवाज़, तो देखिए वो कैसे वो, सा, थो। ये Practice है, ये प्रोनाउंसिएशन का एक तरीका है, इसके द्वारा हम बच्चे को सिखा सकते हैं। लेकिन बच्चे के दिमाग में हम पहले से डाल दें कि बेटा ए की चार साउंड्स हैं, तो बच्चा उनको जो है वो धीरे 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 ग्रैस्प, ग्रैस्प करना शुरू कर देगा। अदरवाइज बच्चा वो उसका, उसकी बोदरेशन कभी ख़त्म नहीं होती है, वो हमेशा सस्पेंस में ही रहता है कि इस बार ए का क्या होगा, इस बार क्या होगा। तो हम ये बच्चों को जो बता सकते हैं ताकि बच्चे को ये ना लगे कि एक बार में तो एक ही आवाज़ ये आती है और दूसरी बार में वो हो जाती है, तो बच्चा इसमें सामंजस्य या कोऑर्डिनेशन एस्टेब्लिश कर पाए। अब सिमिलर केस हम वोवल ई के साथ देखें तो ई में टी जोड़ा तो एट, और बी उसके पहले लगा दिया तो बेट, ठीक है जी। इसी तरह से let, met, jet, net and wet. अब हम egg, add, N, ab, M, app, S, X की शुरुआत में अलग-अलग Consonants को लगाकर बच्चों को अभ्यास करवा सकते हैं, like pen, man, hen, den, stand, then, bat, fed. आप समझ रहे होंगे कि लेट, रेड। अब इसमें बच्चे को हमने आर और डी, देखिए रेड का ही अगर हम केस ले तो आर और डी तो हम बच्चों को पहले सिखा चुके हैं, आर से र, डी से ड, कॉन्सोनेंट के पहले सीडी में ही। अब बच्चे ने ई की सीडी को इसमें यूज करना है, मतलब वो Decoding कर रहा है, वो, वो यहाँ पर एनालिसिस और सिंथेसिस दोनों कर रहा है, एनालाइज भी कर रहा है और सिंथेसाइज भी कर रहा है कि आर से र, ए की मात्रा रे, ड, रेड, तो बच्चा इस तरीके से जल्दी सीख पाएगा।
अब थ्री साउंड्स ऑफ ई, जैसे ए की चार साउंड्स थी तो ई की जो है वो ओनली थ्री साउंड्स हैं। अब इसमें बच्चे को हम बता सकते हैं पहली साउंड है ए, जैसे beg, web, gem, step, bell. दूसरी साउंड है अ। अक्सर बच्चे को पता ही नहीं चलता कि ई से अ की आवा-, भी आवाज़ आती है, तो हम ई से अ की आवाज़ बच्चे को बता सकते हैं, जैसे हर, पेपर। देखिए पर, पी ई आर से पर आया, पेर नहीं आया आवाज़, ये डिफरेंस है, ये हमने बच्चे को बताना है। Ruler, R U L E R, ruler. अब इसमें एक और चीज़ है जो हम बच्चे को बता सकते हैं, जैसे ब-, जैसे अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर ई की आवाज़ है, साउंड जो है वो ई की भी है, और वो साउंड है tree, week and few, loud sound of E. तो ये भी हम बच्चे को जो है वो बता सकते हैं। नेक्स्ट स्लाइड में हमारे पास वोवल आई है। अ, इसी तरह से आप देख सकते हैं वोवल आई में भी जो है वो हमने आई टी इट बनाया और बी को जोड़ के बिट बना दिया। और इसी प्रकार से सिट, फिर फिट, हिट, टिट या पिट। अब इसी तरह से आई टी के बदले में हम इब, इड, इग, इम, इन, इप जो है वो और इक्स जो है वो इस तरीके की हम उनको ले सकते हैं और उनकी शुरुआत में अलग-अलग Consonants या Blends या डायग्राफ्स को यूज़ करके बच्चों को Practice करवा सकते हैं English reading की। और अगर एक बार बच्चे को पढ़ना आ गया, वो उसको मेमोराइज कर पाएगा, उसको याद कर पाएगा, और अगर वो याद कर पाएगा तो उसको लिखने में कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। कहते हैं reading makes a perfect man. तो रीडिंग जब तक बच्चे को नहीं आएंगी रीडिंग करनी, वो परफेक्ट नहीं बन पाएगा। तो आप देख सकते हैं एग्जाम्पल मैंने दिए हैं nib, rib, crib, fib, bid, did, kid, rid. तो ये कुछ एक एग्जाम्पल्स हैं, इसके ऐसे बहुत से एग्जाम्पल्स हम खुद भी बना सकते हैं, हम कहीं से सर्च भी कर सकते हैं। और अगर आप, आप चाहते हैं कि इन एग्जाम्पल्स की जो लिस्ट है वो मैं आपको दूं, आपको आपके साथ शेयर करूं, तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें इसके बारे में मुझे, और मुझे बहुत अच्छा लगेगा आपके साथ ये सब कुछ शेयर करने में। और मैं आई, आई अश्योर यू, मैं आपको शेयर करूंगा आपके साथ ये सारा का सारा आपके व्हाट्सएप पे। और इवन मैं तो ये कहूँगा कि आप मेरे, अ, व्हाट्सएप के ऊपर अगर आप मुझे मैसेज करते हैं डायरेक्टली तो मेरे लिए भी आसान रहेगा आप सभी के साथ कॉन्टैक्ट करना। आप ज़रूर मैसेज करें और मैं आपको जो है वो ये सारा का सारा आपके साथ शेयर भी करूँगा। इवन अगर आप चाहें तो मैं ये पीपीटी भी जो है वो आपके साथ शेयर कर सकता हूँ, सो that कि आप इसको और ज़्यादा ईजिली स्टडी घर में बैठ के कर सकें। अब देखिए यहाँ पर फिर से तीन साउंड्स है आई के। पहला है ई, जैसे bib, dim, this and in. उसके बाद आई, अब आई से आई की आवाज़ है, ये बच्चा बहुत इजीली इसको कोरिलेट करेगा। बाइक, फाइन, देखिए बहुत सारी चीज़ें इसमें। देखिए अब M I C E, mice, अब माइस है तो हम बच्चे को बता सकते हैं कि सी की आवाज़ यहाँ क और स में से क्या आएगी, वो आएगी स। रीज़न बीइंग लास्ट में ई है। ये एक बहुत अच्छा, अ, तरीका रहता है बच्चे को प्रैक्टिकली बताने का जब वो किसी सिचुएशन से डील कर रहा हो उस समय। इसी, इसी तरह से ई की आवाज़ आती है, जैसे कीवी, टैक्सी, स्की।
अब हम वोवल ओ की बात करें तो सिमिलरली ओ टी ओट और जी ओ टी गॉट, इसी को हमने बना दिया। अब हम एल को जोड़ सकते हैं, पी को, डी को, एन को, और इसी तरह से हम ऑप, ओल्ड, ऊल की बात कर सकते हैं। जैसे देखिए डबल ओ अगर लगता है तो वहाँ पर ऊ की साउंड जो है वो आएगी। फॉर एग्जाम्पल आप देख सकते हैं C double O L cool, pool, wool, tool, stool. ये कुछ एक स्टेप्स हैं जिनको हम फॉलो कर सकते हैं। और अगर ओ की हम बात करें तो चार मेन साउंड्स जो है वो ओ प्रोड्यूस करता है, and those sounds are like O, goal, stone, ow, pot, not, socks and crop, ow, bow, cow, flower, ऊ, वूल, स्पून, रूट, जैसा मैं पहले अभी बता चुका हूँ। यू की अगर बात करें तो यू टी अट, ये थोड़ा सा बच्चे को अटपटा भी लग सकता है, तो इसको हम ज़्यादा स्ट्रेस करके बच्चे को बताएं, एम्फेसाइज करके बताएं कि यू टी अट। इसमें अब बी को अट के पहले अगर हम जोड़ते हैं तो सिमिलरली बी से ब की आवाज़ है, बच्चे को ये आ चुका होगा पहले से ही, तो वो ईजिली बता पाएगा कि बी यू टी बट बनेगा, सी यू टी कट बनेगा, ना कि कुट, क्योंकि हम पहले ही बता चुके होंगे कि यू टी अट बनता है। इस तरह से U B, U D, U G शुरुआत में लगा करके हम अलग अलग Consonants से इसका अभ्यास करवा सकते हैं। अब देखिए कब है, हब है, रब है, बश, लश, हश, रश, ब्लश और क्रश। तीन sounds, three sounds of U. पहली साउंड है अ, दूसरी यू और तीसरी है ऊ की आवाज़, like ruler, flu and student. आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स, ये थे चार मेन स्टेप्स जो मैंने, जिसकी मैंने आपके साथ बात की। अब ये लास्ट स्टेप है। अब मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये चारों स्टेप अच्छे लगे होंगे, और अगर आपको ये अच्छे लगे हैं तो काइंडली आप जो है वो इस वीडियो को share करें अपने फ्रेंड्स के साथ, और आपने इस वीडियो को पूरा देखा इसके लिए मैं आपका thanks करता हूँ। अब आखिरी स्टेप बचा है, मुझे उम्मीद आप इस स्टेप को भी ज़रूर देखेंगे। देखिए लास्ट स्टेप है जो मोस्ट इंपॉर्टेंट स्टेप इसको मैं मानता हूँ, वो है practice, practice, practice and practice. Yes, practice makes a man perfect. अगर एक student, अगर एक बच्चा, एक टीचर बाय हार्ट इन फोर स्टेप्स को बेस मान करके पांचवा स्टेप अप्लाई करता है, यानी Practice करता है, तो I hope, मुझे पूरा विश्वास है कि वो बच्चा बहुत जल्दी जो है वो English पढ़ना और लिखना सीख जाएगा। मैं उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स ये वीडियो आपको अच्छी लगी। इसी के साथ फिर से एक बार आपका धन्यवाद, आपने इस वीडियो को पूरा देखा। Thank you so much, thank you very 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 much, आपने ये वीडियो देखी। अ, इसी तरह की वीडियोस को मैं आगे भी अपने इस चैनल के ऊपर आप सभी के सामने लाता रहूँगा, और मैं उम्मीद करूँगा कि आप अपनी प्रतिक्रियाएं, अपने रिएक्शंस ज़रूर कमेंट बॉक्स के माध्यम से मुझ तक पहुंचाएंगे, सो that इन वीडियोस में अगर कंटेंट के रिलेटेड या किसी और तरह की कोई भी सुधार करना है तो उसके बारे में भी आप मुझे ज़रूर गाइड करेंगे। और मेरा, मैं अपना नंबर जो है वो डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, व्हाट्सएप नंबर। अब मैं अपने जो और कांटेक्ट करने का माध्यम है वो भी मैं डिस्क्रिप्शन में आपके साथ शेयर ज़रूर करूंगा। तो आप काइंडली मुझे, मेरे साथ कांटेक्ट करें, पर्सनली कांटेक्ट करें। आपके हर एक मैसेज का मैं जैसे ही मुझे टाइम लगेगा मैं रिप्लाई करूंगा। और अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि आने वाले समय में और भी बहुत सी इंटरेस्टिंग और teaching लर्निंग से related videos, joyful learning videos जो है वो मैं यहाँ पर आप शेयर करूँगा अपने इस चैनल पे। तो कृपया बने रहें इस चैनल के साथ और अपना प्यार, अपना सहयोग, स्नेह, आशीर्वाद इसी तरह से बनाए रखें। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद फ्रेंड।